Welcome friend, Yukti IAS के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं amar arvind आप लोगों का स्वागत करता हूं। आज 2 अगस्त है। दैनिक जागरण राष्ट्रीय संस्करण के न्यूज़पेपर में आप लोगों के लिए पीटी, मेंस और इंटरव्यू ओरिएंट कौन से महत्वपूर्ण टॉपिक को कवर किया गया, उसके मेन पार्ट और सब पार्ट पर लोग चर्चा करते हुए आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने से पहले आप लोग जो भी नए अभ्यर्थी हमसे जुड़ रहे हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाएं ताकि सारे नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचे। और लाइक और शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए ताकि और भी लोग हम हमें जान सके और भी लोगों तक हम पहुंच सकें। साथ ही पुराने अभ्यर्थी हैं, पुराने लिसनर व्यूअर हैं, वो चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए जिससे हम अधिक लोगों तक पहुंच सकें। दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण पेपर उन सभी अभ्यर्थियों के लिए है जो यूपीएससी, पीसीएस जैसे बीपीएससी, यूपीपीसीएस, आर एमपीपीसीएस जैसे हिंदी स्टेट पीसीएस को कवर करते हैं, एग्ज़ाम देते हैं जाके वहाँ। साथ ही साथ ऑल एस्पिरेंट जो सरकारी नौकरी के लिए तलाश में तैयारी करते हैं गवर्नमेंट जॉब के लिए। क्यों? क्योंकि यह अपने अपने तरीके से इनका संग्रह कर सकते हैं। जैसे जिनको प्रारंभिक परीक्षा के लिए न्यूज़ कवर करना है तो वो देख सकते हैं, जिनको मेंस और इंटरव्यू ओरिएंट तैयारी करना उन्हें इन खबर को देखने की ज़रूरत होती है। तो अंत तक ज़रूर बने रहिए सभी अभ्यर्थी, आपको बहुत से न्यूज़ आज देखने को मिल जाएंगे। पीटी फैक्ट न्यूज़ आपको बहुत मिलेगा, साथ ही मेंस और इंटरव्यू ओरिएंट टॉपिक आप लोग को बहुत से आज न्यूज़ में नज़र आएगा। तो देखिए, पहले ही पेज कवर पेज पर मंदी का सवाल नहीं है, बेहतर हालात है। जो हमारी वित्त मंत्री है निर्मला सीतारमन जी, उनके द्वारा संसद में बोला गया है। तो उससे संबंधित कुछ की फैक्ट आप लोग को देख लेना है न्यूज़ में क्या है। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे, जिसमें संसद में महंगाई पर बहस के दौरान सरकार ने घुटने पर विपक्ष के वित्त मंत्री जो है सीतारमन के साक्ष्य के साथ चर्चा के बजाय राजनीतिक बहस का आरोप लगाया। तो पहले राजनीतिक बहस के संदर्भ में आप लोगों को बात ये देखने को मिलेगी। साथ ही साथ आपको यहाँ इंटरव्यू में यह प्रश्न उभार कर लेकर आता है, क्या विपक्ष केवल राजनीतिक बहस को तैयार रहती है? इसके संदर्भ में आप लोगों को प्रश्न को कवर कर लेना है। साथ ही वित्त मंत्री के द्वारा यह बोला गया, कहा गया कि भारत में हालात बेहतर है, अमेरिका जैसी मंदी आने की कोई सवाल ही नहीं है। क्यों? क्योंकि दुनिया के तमाम एजेंसियां कह रही है कोरोना महामारी, युद्ध, रूस और यूक्रेन युद्ध और सप्लाई चेन के बाधित होने के बावजूद, प्रतिकूल स्थिति के बावजूद, वैश्विक परिस्थितियों के बावजूद भारत दुनिया का सबसे तेज़ गति से विकास करने वाला देश बन चुका है। तो अलग-अलग अनुमान लगाए हैं सभी रेटिंग एजेंसी ने, तो सबके अलग-अलग अनुमान हैं।
तो इस प्रकार साथ में वित्त मंत्री के द्वारा माना गया कि महंगाई है देश में, लेकिन सरकार एक तरफ से पाम ऑयल, सूरजमुखी और सोया जैसे खाद्य तेल से लेकर मसूर दाल पर आयात शुल्क घटाकर इसे कम करने का प्रयास कर रही है। तो सरकार इसके प्रयास जारी है, उसके संदर्भ में बातें की गई हैं। साथ ही साथ यहाँ कुछ आंकड़े प्रस्तुत किए गए हैं, आप लोग को ध्यान रखना चाहिए। वित्त मंत्री ने अमेरिका के लगातार दो तिमाही तिमाही के विकास दर की नकारात्मक बढ़ोतरी हो रही है, अर्थात संकुचन हुआ है। साथ ही चीन में 4000 बैंक दिवालिया होने के कगार पर हैं। बांग्लादेश आईएमएफ से 4.5 अरब डॉलर की मांग कर रहा है। हमारे विपक्षी दल या विरोधी धुर यह बोलते हैं कि बांग्लादेश हमसे अधिक विकास कर रहा है, तो उसके पीछे के आंकड़े प्रस्तुत किए गए हैं। पाकिस्तान सात अरब डॉलर का मांग किया है और ये रिवाइवल करने के लिए अपनी अर्थव्यवस्था को। साथ ही साथ श्रीलंका ने 3.5 अरब डॉलर की मांग की है आईएमएफ से। तो इस प्रकार के देख सकते हैं पड़ोसी देशों के द्वारा मांग की गई। भारत ऐसा मांग नहीं करता। भारत अपने विकास कार्यों के लिए अलग अनुदान जरूर लेता है, पर अर्थव्यवस्था को रिवाइवल करने के, सुधार करने के लिए ऐसी मांग आईएमएफ या उससे संबंधित संगठनों से नहीं लिया है। केवल एक बार लिया है जब हम लोग उदारीकरण के दौर में थे नब्बे के दशक में, उस समय। साथ में हमारा कर्ज 2021-22 के जीडीपी का सिर्फ छप्पन पॉइंट टू नाइन प्रतिशत था। हाल ही में मैंने आप लोगों को एक पिक्चर सेंड किया था जिसमें अमेरिका अपने कुल जीडीपी का 241 परसेंट कवर किए हुए कर्ज, कनाडा, चीन से संबंधित आंकड़ा आप लोगों को दिया था, तो आप लोग ज़रूर देखिएगा। केवल हम लोग छप्पन पॉइंट टू नाइन प्रतिशत हैं, इसके संदर्भ में यह बात, बातें की गई है। साथ में बैंक का एनपीए four five point nine प्रतिशत के स्तर पर आ गया है, यह बात की गई है। एनपीए के संदर्भ में कल आप लोग को वीडियो में आप लोगों को last Dainik Jagran news analysis हुआ था, उसमें एनपीए के संदर्भ में विस्तृत चर्चा किया गया था, तो आप लोग ज़रूर उस वीडियो को देख लीजिएगा ताकि आप लोग इन सब न्यूज़ से न्यूज़ से कवर होते रहिए, ताकि जब भी मेंस इंटरव्यू और पीटी में प्रश्न इससे पूछा जाए तो आप लोग इजी कॉन्फिडेंस आप लोग का हाई रहे और इजी फॉर्मेट आप लोग आंसर दे सकें। देखिए साथ में manufacturing core sector GST connection तेज़ी से बढ़े। कल मैंने आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर इससे रिलेटेड पिक्चर भी सेंड किया था, तो आप लोग ज़रूर देखिएगा ताकि आप लोगों को चीज़ें समझ में आए। इसलिए मैं जो ज़रूरी की चीज़ें होता है वही टेलीग्राम पर आप लोगों को शेयर करता हूँ, ताकि आप लोग एक सीरियस स्टूडेंट की तरह तैयारी कीजिए ताकि आप लोगों का सिलेक्शन तय हो सके।
देखिए, भारत का विकास दर कितना लगाया गया है? फोर, सेवन पॉइंट फोर प्रतिशत। विदेशी एजेंसियां अनुमान औसतन सभी विदेशी एजेंसियां उनके द्वारा समग्र रूप से देखा जाए तो सेवन पॉइंट फोर प्रतिशत अनुमान है। साथ ही एक आंकड़ा और भी आप लोग ध्यान रखिएगा, भारत में गरीब और गरीब नहीं बन रहे, जबकि विदेशी विदेश विकसित देशों में गरीब और गरीब बन रहे हैं। यह यूएनडीपी का रिपोर्ट है, तो सबसे इम्पोर्टेंट डाटा आप लोगों को इससे कवर होगा, तो इसे ज़रूर देखिएगा। चलिए अब हम लोग की फैक्ट इसके इस न्यूज़ से संबंधित देखते हैं, जो आपके एग्ज़ाम में आपके कॉपी पर होना चाहिए अर्थ इकोनॉमी में के पॉइंट ऑफ व्यू से। साथ ही साथ इंटरव्यू में अगर इस प्रकार के प्रश्न पूछा जाता है तो इससे कोऑर्डिनेटेड सब टॉपिक को आप लोग को प्रश्न के रूप में शामिल किया जा सकता है, उसे हम लोग देखते हैं। अर्थव्यवस्था में मंदी क्या होती है उसे पहले देखते हैं। जब किसी देश की जीडीपी में एक वित्तीय वर्ष में लगातार दो तिमा तिमाहियों तक गिरावट देखने को मिलती है तो इस स्थिति को तकनीकी मंदी कहा जाता है। ये सबसे इम्पोर्टेंट है, सबसे पहले तकनीकी मंदी आएगा। तो आप लोगों से यह प्रश्न पूछा जा सकता है, मंदी के क्रम में सबसे सबसे पूर्व में कौन कौन सी घटना घटती है, तो तकनीकी मंदी जो इंडिकेट होता है इस दिशा में कि संकुचन हो रहा है, इसको उपाय करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट है, किसी भी अर्थव्यवस्था में जब वस्तुओं और सेवाओं के समग्र उत्पादन, जिसमें आमतौर पर जीडीपी के रूप में मापा जाता है, समग्र उत्पादन एक तिमाही से दूसरी तिमाही तक बढ़ता है और उससे उत्पादन अर्थव्यवस्था में विस्तार की अवधि कहा जाता है, एक्सपेंशनरी फेज कहा जाता है इसे। क्या होता है, वस्तु सेवाओं का समग्र उत्पादन एक तिमाही से दूसरी तिमाही तक बढ़ता है, तो इस अवधि को क्या कहा जाता है, विस्तार की अवधि। वहीं इसकी विपरीत अवधि को क्या कहा जाता है, विपरीत स्थिति को वस्तु और सेवाओं का समग्र उत्पादन एक तिमाही से दूसरी तिमाही तक कम होता है, तो इसे अर्थव्यवस्था मंदी की अवधि या रिसेशनरी फेज कहा जाता है या रिसेशन का अवधि कहा जाता है। जब कम होगा उत्पादन और एक तिमाही से दूसरे तिमाही में उत्पादन और सेवाओं का समग्र उत्पादन अगर कम रहा तो उसी को आपको अवधि के रूप में व्यक्त किया जाता है। तो यह भी प्रश्न आपसे पूछा गया है। इस तरह दोनों स्थितियों में एक साथ मिलकर किसी अर्थ व्यापार चक्र या बिजनेस सर्किल का निर्माण करते हैं कि कब रिसेशन बढ़ रहा है कब, तो यह चक्र का निर्माण करता है और सभी एक दूसरे पर डिपेंडेंट रहते हैं। तो इसलिए यह बहुत ज़रूरी होता है इस घटनाक्रम को निर्धारित मंदी को लाने के लिए घटना चक्र बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, तो इस चीज़ को ध्यान में रखना है। यदि किसी अर्थव्यवस्था मंदी की अवधि लंबे समय तक रहता है तो जब मंदी की अवधि अर्थात बिजनेस सर्किल जब अधिक समय तक रह जाता है तो अर्थव्यवस्था की मंदी की स्थिति आ जाती है। अर्थात जब उत्पादन कम होता जा रहा है, ये दो तिमाही से छः तिमाही तक चला गया तो यह मंदी की अवधि या छः से अधिक चला गया तो मंदी की मंदी की स्थिति देखी जाती है या रिसेशन देखा जाता है। मंदी की अवधि होती कितनी लंबी है या कितनी अवधि के बाद हम इसे मंदी कहेंगे? आमतौर पर मंदी कुछ तिमाहियों तक ही रहती है। यदि इसकी अवधि एक वर्ष या उससे अधिक हो जाए इसे अवसाद या महामंदी कहा जाता है। तो ध्यान रखिएगा, एक इसकी जो अवधि है एक वर्ष या उससे अधिक हो जाए, एक वर्ष या उससे अधिक तो हो जाए तो इसे महामंदी या अवसाद का दौर कहते हैं कि यह स्थिति अमेरिका में देखने को मिली थी। भारत में भी कभी-कभी यह मंदी के स्तर देखने को मिलता है। अब भारत की स्थिति, अर्थ भारतीय अर्थव्यवस्था की स्थिति देख लेते हैं डाटा के अनुसार, तो और चीज़ें समझ में आएगा। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एनएसओ के पूरे वित्तीय वर्ष 2020-21 की बात की जा रही है यहाँ के लिए आठ प्रतिशत संकुचन का अनुमान लगाया था, जो आर्थिक सर्वेक्षण में 7.7 प्रतिशत और भारतीय रिजर्व बैंक 7.5 प्रतिशत पूर्वानुमानों की तुलना से अधिक रहा था। तो देखिए, पहले आर्थिक सर्वेक्षण में seven point five seven point seven प्रतिशत संकुचन का अनुमान लगाया था। भारतीय रिजर्व बैंक ने अपने वित्तीय जो मौद्रिक नीति अपनाती है उसमें संकुचन का दर 7.5 प्रतिशत आया था, पर अंतिम आंकड़े जब एनएसओ के आए थे वर्ष 2020-21 के लिए 8 प्रतिशत संकुचन का अनुमान लगाया। तो देख सकते हैं तीनों जगह तीन डाटा वेरी किया है। वर्तमान वित्त वर्ष में अर्थात 22-23 के लिए वास्तविक जीडीपी विकास दर अब 7.2 प्रतिशत रहने का अनुमान है। पहले कितना था? 7.4 प्रतिशत, तो टू पॉइंट टू प्रतिशत कमी। वहीं दो हज़ार बाईस तेईस की पहली तिमाही में 16.2 प्रतिशत, दूसरी तिमाही में 6.2 प्रतिशत और तीसरी तिमाही में 4.1 प्रतिशत, चौथी तिमाही में 4 प्रतिशत वृद्धि अनुमान का यह जीडीपी विकास का अनुमान लगाया गया है। तो इस प्रकार से अनुमान देखिए, अंतिम रूप से जब डाटा लास्ट ला, बजट प्रस्तुत आर्थिक सर्वेक्षण आएगा वहाँ स्पष्ट रूप से पता चलता है, पर अनुमान यही है अभी फिलहाल। तो संकुचन जरूर देखने को मिल रहा है। नोट याद रखिएगा, आरबीआई के द्वारा यह बताया गया है, अगर इस प्रकार घटना चक्र होता है तो जब आपूर्ति आघात अल्पकाल अल्पकाल्पनिक होता है या अल्पकालिक होता है, अल्पकालिक, तो मुद्रा स्फीति किसी भी मौद्रिक नीति कार्रवाई के आवश्यक के बिना संतुलन में लौट जाती है। अगर अल्पकालिक हो, एक तिमाही या दो तिमाही तक हो और वो फिर रिसाइकिल कर ले तो यह उसके लिए संतुलन की स्थिति बन जाती है। और जब अर्थव्यवस्था संकुचन के दौर से गुजर रही है, जब इस प्रकार के संकुचन डाटा वेरी हो रहा है, संकुचन हो रहा है, तो उसमें आपूर्ति आघात मौद्रिक मौद्रिक जो नीति संकुचन है, ट्रेड ऑफ को ख़राब कर सकती है। तो यह दो स्थितियाँ उत्पन्न होती है, तो आप लोगों को ध्यान रखना है। कुल मिलाकर यही है कि देश में संकुचन की स्थिति है, सरकार उसके लिए, आरबीआई उसके लिए ठोस कदम उठाने का प्रयास भी कर रही है और हम मैन्युफैक्चरिंग के संबंध में और भी बेहतर उपाय कर सकते हैं, सरकार उसके लिए कर रही है, जीएसटी संग्रह बढ़ रहा है, तो इन सब स्थितियों से हम लोग बच सकते हैं। तो नेक्स्ट हम लोग देखेंगे नेक्स्ट न्यूज़ क्या है। अगला न्यूज़ आप लोगों के लिए 5G स्पेक्ट्रम के बारे में जो था न्यूज़ पहले भी कवर किया गया है। तो 5G स्पेक्ट्रम देखिए पूरा नीलामी हो चुका, डेढ़ लाख करोड़ के आसपास संग्रह स्थापित हुआ है। तो लास्ट वीडियो में आप लोग जाके देख लीजिएगा 5G स्पेक्ट्रम में स्पेक्ट्रम क्या होता है, बैंड क्या होता है, नीलामी किस तरह होती है। Last video Dainik Jagran news analysis में आप लोगों को मिल जाएगा। आज हम लोग नीलामी के संदर्भ में कुछ आंकड़े देखेंगे, उसमें जाकर आप लोग ऐड कर लीजिएगा उसकी नोट्स में, ताकि यह टॉपिक आप लोग के लिए कवर हो जाए। देखिए सबसे ज़्यादा मेगा हर्ट्ज बहत्तर हज़ार अंठानवे मेगा हर्ट्ज लगभग बहत्तर गीगा हर्ट्ज स्पेक्ट्रम नीलामी के लिए रखे गए थे, कुल दस बैंड, दस बैंड, और यह देश में अब तक के लिए सबसे बड़ी स्पेक्ट्रम नीलामी थी। तो ध्यान रखिएगा अब तक की सबसे बड़ी नीलामी क्या थी, बहत्तर गीगावाट हर्ट्ज पर। नेक्स्ट है इक्यावन हज़ार दो सौ छत्तीस मेगा हर्ट्ज यानी इकहत्तर प्रतिशत स्पेक्ट्रम को बेचने में मिली सफलता, लगभग इकहत्तर प्रतिशत स्पेक्ट्रम बिका 5G के संदर्भ में। 1800 मेगा हर्ट्ज बैंड के अलावा अन्य सभी बैंड बेस प्राइस पर हुए स्पेक्ट्रम बिक्री। तो आप लोग को यहाँ ध्यान रखना, पिछले साल नीलामी बस दो दिन चली थी जियो, जिसमें आप लोगों को एयरटेल और वोडाफोन आइडिया स्पेक्ट्रम के लिए खरीद। इस बार अदानी भी आया है, अदानी ग्रुप जो 212 करोड़ रुपए के 400 मेगा हर्ट्ज स्पेक्ट्रम इसके खाते में गया। सबसे ज़्यादा किया आपको जियो, जान रही जियो सबसे बड़ी कंपनी है इस सेक्टर में, तो उसने अट्ठासी हज़ार अठहत्तर करोड़ रुपए के जियो ने बीस हज़ार सात सौ चालीस मेगा हर्ट्ज स्पेक्ट्रम की खरीद की। इसी तरह एयरटेल है, तो यह डाटा आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। लास्ट वीडियो में आप लोग देख लीजिएगा स्पेक्ट्रम क्या होता है, 5G स्पेक्ट्रम किस रूप से नीलामी की जाएगी, प्रक्रिया बैंड क्या है, हर्ट्ज किस किस रूप बैंड में है, तो आप लोग उस न्यूज़ के साथ कवर कर लीजिए, टाइप कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं। देखिए इसलिए सारे न्यूज़ को डेली डेली एक ही न्यूज़ को उसका की नोट्स नहीं दिया जाता है, ताकि वीडियो ना लंबा हो जाए। आप लोग कोऑर्डिनेट करके सारे वीडियो को देख लीजिएगा और रेगुलर जो स्टूडेंट होंगे उनका की नोट्स बेहतर बनेगा, उनका चयन जरूर होगा, इसका विश्वास रखिए, क्योंकि आप उन स्टूडेंट से बेहतर स्थिति में होंगे जिनके पास पीटी का नोट्स बेहतर हो, एक समग्र रूप से होगा, मेंस का समग्र रूप से नोट्स होगा और इंटरव्यू ओरिएंट टॉपिक आप लोग के पास समग्र रूप से एक वर्ष का होगा। तो जिस जिस स्टूडेंट के पास यह की नोट्स होगा उनका प्रतिशतता बढ़ जाएगा सफल होने का। तो आप लोग निश्चित होकर तैयारी करते रहिए।
हमारा प्रयास रहेगा बेहतर करने का। नेक्स्ट है, एक देश एक मतदाता सूची की दिशा में पहल तेज हो रहा है। आपको लास्ट वीडियो दो दिन पहले का ही मैंने बताया था देश में कि आधार कार्ड से लिंक करने की बात की जाए, हालांकि यह ऐच्छिक ऐच्छिक है, फिर भी देश इस दिशा में आगे बढ़ रहा है। तो इससे संबंधित आप लोगों को चीज़ें देखना है, की नोट्स तैयार करना है। तो यहाँ पर न्यूज़ में कुछ बातें की गई है, आप लोग उसे ज़रूर देखिएगा। साथ ही साथ यहाँ की नोट्स के तौर पर आप लोगों को ध्यान रखने की बात है, जिसमें एक देश एक मतदाता सूची है क्या, क्या यह पहली बार ऐसी हुई ऐसा हुआ है? तो विधि आयोग ने 2015 में दो दो सौ पचानवे रिपोर्ट दो दो सौ पचानवे रिपोर्ट अपनी प्रस्तुत की थी। तो एकल मतदाता सूची हेतु सिफारिश की थी। तो सबसे पहले पीटी फैक्ट में आप लोग को यह प्रश्न पूछ सकता है, कब एक मतदाता सूची की सिफारिश विधि आयोग ने की थी, किस रिपोर्ट में, या वर्ष भी आप लोग से पूछ सकता है। चुनाव आयोग ने वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे और पुनः 2004 में इस तरह की राय भी दिया था कि इस प्रकार के कुछ होना चाहिए। और अब देश में आपको एक मतदाता सूची तैयार करने का प्रक्रिया प्रारंभ है, और हालांकि पहले भी प्रारंभ किया गया था, जो सुप्रीम कोर्ट का आदेश के बाद उसे रोक दिया गया, फिर पुनः प्रारंभ किया गया। चुनाव आयोग ने कहा कि मतदाता के बीच भ्रम की स्थिति उत्पन्न करता है और उसके नाम की सूची के मौजूदा हो सकते हैं लेकिन दूसरे में अनुपस्थित हो, हो सकते हैं, या एक वोटर दो राज्यों में मतदाता सूची बना लेता है। तो इस प्रकार के जो भ्रम उत्पन्न करता है तो इसको समाप्त करना बहुत ज़रूरी है, तो इसके लिए यह कार्य किया जाना चाहिए। देखिए, इससे रिलेटेड कुछ संवैधानिक संशोधन करना होगा, जैसे अनुच्छेद 243 क के में और 243 जेड ए में संवैधानिक संशोधन किए जाने की ज़रूरत है, जिसमें आपको यह पंचायती राज से संबंधित आर्टिकल है, जिसमें 243 के और 243 जेड ए राज्यों में पंचायतों और नगर पालिकाओं के चुनाव से संबंधित है, इसे संशोधन करने की ज़रूरत है। यह राज्य चुनाव आयोग स्टेट इलेक्शन कमीशन होते हैं जो के निर्वाचन नियमावली तैयार करने और उनके चुनाव संचालन, अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण की शक्ति प्रदान करता है। इसे इसमें कौन करता है? राज्य चुनाव आयोग। नोट आप लोग याद रखिएगा यहाँ, इन संशोधनों से देश के सभी चुनावों को एक ही मतदाता सूची अनिवार्य हो जाएगी। तो इस प्रकार की एक माता मतदाता सूची अनिवार्य कॉन्सेप्ट आ जाएगा। भारत का चुनाव आयोग इलेक्शन कमीशन वर्ष 1950 में स्थापित किया गया था और चुनाव आयोग को निम्नलिखित चुनाव कराने की जिम्मेदारी, जिसमें भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का चुनाव, संसद, राज्य विधानसभाओं, विधान परिषदों का चुनाव कराता है इलेक्शन कमीशन। तो ध्यान रखिएगा, इलेक्शन कमीशन जो चुनाव आयोग है, सेंट्रल चुनाव आयोग जिसे कहा जा, दूसरे शब्दों में कहा जाता है, वो कराता है। राज्य चुनाव आयोग स्टेट जो इलेक्शन कमीशन से नगर पालिका पंचायतों के चुनाव स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव आयोजित करने का कार्य सौंपा गया है। तो ये किसका कार्य है? राज्य चुनाव आयोग का, न कि चुनाव आयोग का।
हालांकि कोऑर्डिनेट जरूर करती है, उससे मॉडरेटिंग करती है, पर पर उसका निष्पक्ष चुनाव कराने का, स्वतंत्र निष्पक्ष चुनाव का दायित्व राज्य चुनाव आयोग को दिया गया है। आप लोग नोट के रूप में ध्यान रखिएगा, चुनाव सुधार से संबंधित जब भी प्रश्न पूछे जाते हैं तो उससे लिस्ट आप लोगों को याद रखना है कि कब कब चुनाव सुधार समिति सुधार से संबंधित समितियां या आयोग का गठन किया है। ताराकुंडे समिति चौहत्तर पचहत्तर में, दिनेश गोस्वामी समिति उन्नीस सौ नब्बे। देखिए पीटी फैक्ट में आप लोग यहाँ से बहुत से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इन सब चीज़ों को कवर करना है। साथ में आंसर राइटिंग में आप लोग मेंस के आंसर राइटिंग में आप लोग यह इनपुट करते हैं तो आपका आंसर आप डायग्राम बना के इसे यूज़ कर सकते हैं कि समितियों का गठन, इसका विस्तृत चर्चा नहीं करना है, पर कम से कम इतनी तो जानकारी होनी चाहिए कौन कौन सी समितियों का गठन हुआ है और जो महत्वपूर्ण है उससे संबंधित कुछ आप बता सकते हैं, उसमें क्या सुझाव दिए गए थे। जैसे वोहरा समिति उन्नीस सौ तेरह में राजनीति में अपराधीकरण का सुझाव, ये एक टॉपिक ही है, तो कितना बड़ा सुझाव दिया था, राजनीति का अपराधीकरण हेतु सुझाव दिए थे। फिर इंद्रजीत गुप्ता समिति उन्नीस सौ अंठानवे में चुनाव राज्य वित्त पोषण विचार करने हेतु गठित किया गया था। इसके बिना राज्य चुनाव आयोग चुनाव आयोग है कोई कार्य नहीं कर सकता, तो वित्त का प्रबंधन कैसे हो इससे संबंधित। नेक्स्ट है चुनाव सुधार विधि आयोग की रिपोर्ट उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार चार। फिर नेक्स्ट है वीरप्पा मोइली समिति दो हज़ार शासन में नैतिकता के संदर्भ में किस प्रकार से कार्य किए जाए, चुनाव आयोग में कैसे नैतिकता लाई जाए, इससे संबंधित सुझाव दिए थे। तनख्वाह समिति दो हज़ार दस चुनाव कानूनों और चुनाव सुधारों के लिए गठित समिति। तो देखिए चुनाव कानूनों और चुनाव सुधार किस रूप से किए जाने चाहिए, इसके लिए कमेटी तनख्वाह कमेटी की गई थी। तो ये सब कमेटियां जो हैं आपको ज़रूर याद रखना चाहिए। नेक्स्ट है दो वर्ष दो हज़ार दो हज़ार से पूर्व चुनाव सुधार कौन कौन से संवैधानिक सुधार कौन कौन से हुए, ये भी ध्यान रखना आप लोगों को है। ये भी पीटी फैक्ट के रूप में प्लस आप लोगों को मेंस के मेंस के आंसर राइटिंग में आप लोगों को शामिल करना चाहिए ताकि आप लोग का आंसर स्टैंडर्ड हो। जैसे इकसठवां सबसे इम्पोर्टेंट संविधान संवैधानिक संशोधन था उन्नीस सौ नवासी में, आर्टिकल 326 के तहत संशोधन का मतदान की आयु 21 से घटाकर 18 वर्ष कर दी राजीव गांधी के काल में। ठीक, नेक्स्ट इसका चुनाव कार्यों कार्यरत अधिकारी कर्मचारियों को चुनाव की अवधि दौरान चुनाव आयोग की प्रतिनियुक्ति कर मना कर दिया, ये कार्य सुधार किए गए। प्रस्तावकों की संख्या नामांकन पत्रों लेकर प्रस्तावकों की संख्या 10% बढ़ाया गया, यह भी एक महत्वपूर्ण सुधार था। राष्ट्रीय सम्मान अधिनियम उन्नीस सौ इकहत्तर अपमान करने पर छः वर्ष का चुनाव लड़ने प्रतिबंध लगा दिया गया, यह भी एक चुनाव सुधार के मामले देखने को मिले थे। दो से अधिक निर्वाचन क्षेत्रों में चुनाव में प्रतिबंध लगा दिया, उम्मीदवार की मौत चुनाव स्थगित न होना। देखिए यह आप लोग को यूपीएससी में और विभिन्न पीसीएस के एग्जाम में, वनडे एग्जाम में यह प्रश्न पूछा गया है, कोई कोई भी व्यक्ति कितने निर्वाचन क्षेत्रों में एक साथ चुनाव लड़ सकता है। तो देखिए दो से अधिक निर्वाचन क्षेत्र, देखिए प्रश्न ऐसे ही पूछे जाते हैं, आप लोग कंफ्यूज रहते हैं प्रश्न कहाँ से आता है।
नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन व्यापक सुधार या चुनाव आयोग का माना जाता है, जिसका प्रथम प्रयोग उन्नीस सौ अंठानवे राजस्थान, मध्य प्रदेश, दिल्ली के चुनावों के दौरान किया गया था। उन्नीस सौ नौ गोवा विधानसभा चुनाव में पहली बार ईवीएम पूरे राज्य में लागू किया गया। इसी तरह वर्ष दो हज़ार, 2000 के बाद चुनाव सुधार, एग्जिट पोल पर प्रतिबंध। नेक्स्ट चुनावी खर्च की सीलिंग, अर्थात जो 28 लाख, 40 लाख, 70 लाख, पंचानवे लाख, यह आंकड़ा आप लोग देख लीजिएगा। लोकसभा सीट के लिए चुनावी खर्च की सीमा बढ़ाकर 70 से पंचानवे लाख कर दिया गया। वहीं विधानसभा चुनाव 28 से 40 लाख कर दिया गया। तो चुनावी खर्च की सीमा निर्धारित करना, पोस्टल बैलेट के माध्यम से मतदान, राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाना प्रत्येक वर्ष 2011 से यह प्रारंभ हुआ है 25 जनवरी को। तो देखिए कितने बार यह पीटी प्रश्न आप लोग से पूछा जाता है। राजनीतिक चंदा 20,000 से अधिक राजनीतिक चंदे चुनाव आयोग द्वारा सूचित करना होगा। नेक्स्ट है नोटा 2013 से लागू किया गया, नोटा व्यवस्था नॉन फॉर एभव वाला। नेक्स्ट है मतदाता निरीक्षण, paper audit trail, audit trail अर्थात एक स्लिप देना। सीविजिल ऐप अर्थात एक ऐप सीविजिल ऐप जिसके माध्यम से चुनाव आचार संहिता को उल्लंघन के मामले दर्ज कर, दर्ज कोई भी नागरिक उस पर शिकायत दर्ज कर सकता है और तुरंत एक्शन लेता है चुनाव आयोग इस पर। तो इतने सुझाव आप लोगों को जरूर याद रखने चाहिए। सुधार कौन कौन से सुधार चुनाव आयोग के द्वारा किए गए हैं और सुझाव कौन कौन सी कमेटियां दी हैं। तो ये आप लोग का टॉपिक जो है चुनाव आयोग सुधार, ये आप लोग का एक टॉपिक कवर हो जाएगा और इतना तो आप लोगों को कवर करना ही होगा ताकि आप लोग का आंसर स्टैंडर्ड हो। नेक्स्ट देखिए मंकी पॉक्स में जो मंकी पॉक्स का देश का पहला मौत हो गया है, तो इससे संबंधित आपको पीटी से प्रश्न पूछ सकता है। जैसे कोरोना के मामले में प्रश्न पूछा गया था, तो राजस्थान में यह मामला हुआ है जहाँ पर आप लोगों को यह जो मंकी पॉक्स से व्यक्ति था वो मर गया है, उनकी घटना मृत्यु हो गई है। और यह संयुक्त अरब अमीरात से लौटकर केरल आया था। सॉरी केरल का नहीं, केरल का ही राजस्थान में मामला कल मिला है। सॉरी मैं इसी के लिए मिस थोड़ा सा थोड़ा सा देख रहा था कि राजस्थान का था क्या केरल का होता है, स्लिप कर जाता है दिमाग से भी कुछ चीज़ें, बैकग्राउंड में बहुत सी चीज़ें चलते रहती है, इसलिए थोड़ा सा कोऑपरेट कीजिएगा। तो पहला मामला जो यूएई से लौट कर आया था केरल, उसकी मृत्यु हो गई। हालांकि देखिए इस पर भारत बहुत जल्दी एक्शन, इस पर कुछ टीके का फेज चल रहा है, टीका निर्माण का, तो इससे संबंधित बहुत सी अभी न्यूज़ अपडेट होगा, तो उसको जब फाइनल हो जाएगा एक टी नोट्स हम लोग बनाएंगे। देखिए एक और न्यूज़ आप लोग को दिया जा रहा है, सीएम की विदेश यात्रा के पूर्व मंजूरी के प्रावधान जो है उससे चुनौती दी गई है दिल, दिल्ली हाई कोर्ट में। तो इससे संबंधित निर्णय जब आएगा तो इस पर न्यूज़ कवर किया जाएगा। अभी वेट में, जब तक न्यायालय में कोई वाद विवाद रहता है उस पर टीका टिप्पणी ठीक नहीं लगती है, इसलिए न्यूज़ आ जाने दीजिए। उसके बाद इस क्या अधिकार होते हैं, किस सीमा तक कोई सीएम या कोई विदेशी यात्रा के पूर्व अनुमति लेने उनका हक होता है, इससे संबंधित सारे जो भी तथ्य है उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो अब नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ते हैं, उससे पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए और लोगों से जुड़ने का आग्रह भी कर सकते हैं। देखिए आप लोगों का सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। हम लोग एक बेहतर प्रयास कर रहे हैं जिसमें पहली बार पीटी आपको प्रारंभिक परीक्षा, मेंस और interview orient Dainik Jagran news analysis कराया जा रहा है, की नोट्स के साथ कराया जा रहा है। और जो भी प्रश्न आप लोग यहाँ टॉपिक कवर किए जाते हैं, जो भी टॉपिक, वो आपको एग्जाम में डायरेक्ट प्रश्न देखने को मिलता है। वो की नोट से आपको मिले या पेपर के अंडरलाइन किया हुआ, सभी से आपको कवर होंगे। तो आप लोग जाके टैली करवा कर लीजिए, स्वयं टैली कीजिए। मैं क्यों बोलूँगा इसको कि आप लोग आता है प्रश्न टैली कर जाता है एग्जाम हॉल में, आप लोग स्वयं आप लोग इसे परख सकते हैं और क्या मैं सही बोल रहा हूँ या नहीं बोल रहा हूँ। देखिए आप लोग एक पीटी न्यूज़ आप लोग यहाँ से मिल सकता है। मालदीव के राष्ट्रपति भारत आए तो आप लोग को प्रश्न पूछ सकता है इससे रिलेटेड। तो ये आप लोग को इस रूप से मालदीव के संबंध में पहले भी बहुत बार न्यूज़ कवर किया गया है, तो उसे आप लोग ज़रूर जाके देख लीजिएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट न्यूज़ आप लोग को यहाँ से देखिए, आप आर्टिकल आ जाइए, बीच में बहुत से न्यूज़ पुराने न्यूज़ है जिसको देखिए 370 का इफेक्ट क्या हुआ है। 370 जो हटाया गया था 2019 में, तो उसका इफेक्ट क्या है। अब हम पाकिस्तानी नहीं पूरी तरह हिंदुस्तानी हो चुके हैं। जो पाकिस्तान से शरणार्थी आए थे उनके द्वारा यह बोला गया है। तो इस स्थिति को ज़रूर देखिएगा आप लोग, आज न्यूज़ को आप देख लीजिएगा, इससे कुछ न्यूज़ की फैक्ट नज़र रखिएगा। अगर पूछा जाए कभी भी मेंस में या इंटरव्यू में, अगर ऐसा मुद्दा न्यूज़ कवर रहे तो आपके इंटरव्यू के दौरान, तो 370 से रिलेटेड प्रश्न पूछा जाएगा। तो देखिए यहाँ से आप ये एग्जाम्पल दे सकते हैं, आप बेहतर प्रयास किया जा सकता है। यह आंसर तो कि सरकार अगर बेहतर प्रयास करे तो किस प्रकार से सुधार हो सकते हैं, तो यह आप लोग को ध्यान रखना है। इस रूप में आप लोग को न्यूज़ को कवर करना है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट आइए नीचे, ये आर्टिकल जरूर आज आप लोग पढ़िएगा। भ्रष्टाचार, भ्रष्ट तंत्र, साफ सफाई जरूरी है। तो भ्रष्टाचार के रूप में कैसे वंशवादी प्रवृत्ति संस्कृति तीसरी दुनिया वाली संस्कार संस्कृति के साथ भारत पहली कतार में देशों में शामिल नहीं हो सकता है। तो इस प्रकार के आर्टिकल लेख लिखा गया है, बहुत महत्वपूर्ण लेख है आप लोगों के लिए, एथिक्स के लिए भी, पॉलिटी के पार्ट से भी, और इंटरव्यू में यह बहुत फेवरेट क्वेश्चन होता है भ्रष्टाचार, तो इससे रिलेटेड प्रश्न आपको पूछे जा सकते हैं। इस पर लास्ट वीडियो आप लोगों को दैनिक जागरण न्यूज़ एनालिसिस जो हुआ उसमें इससे रिलेटेड टॉपिक भी कवर किया गया, तो दोनों का ऐड करके आप लोग कवर कर लीजिएगा इस आर्टिकल को। नेक्स्ट है, देखिए, मैंने कल आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पर आप लोगों को शेयर भी किया था इसे डायग्राम, इसका पिक्च जीएसटी का, तो वित्त मंत्रालय द्वारा जो जारी किया गया था उसका। तो आप लोग देखिए, लगातार पाँचवें महीने जीएसटी संग्रह में एक लाख चालीस हज़ार करोड़ से अधिक संग्रह किया गया है, तो यह एक बड़ी उपलब्धि है। तो इस प्रकार के टैक्स सिलेक्शन जब भी होते हैं तो प्रश्न आप लोगों को पीटी में पूछा जाता है, तो इसे ज़रूर देख लीजिएगा। और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स दोनों जगह लिंक दिया रहता है। आपको बहुत सी चीज़ें, इसका अंडरलाइन पीडीएफ आप लोग को वहाँ मिलेगा, पिक्चर इसका मिलेगा, न्यूज़ कटिंग पिक्चर मिलेगा, साथ में इंपॉर्टेंट टॉपिक क्विज भी कराया जाता है एस्पिरेंट के लिए, क्विज भी ऑल एस्पिरेंट के लिए क्विज भी कराया जाता है। तो आप लोग टॉपिक वाइज क्विज कराया जाता है, तो आप लोग ज़रूर उसमें शामिल हो सकते हैं। देखिए, आज के न्यूज़ में बस इतना ही महत्वपूर्ण है, और भी पीटी फैक्ट है जिसे आप लोग जरूर देखिए। अभी हाल ही में एक न्यूज़ और कवर होगा, ताइवान के साथ मामला बिगड़ रहा है, तो इस पर न्यूज़ अभी और आ जाने दीजिए। तो इसमें लास्ट जब लगेगा कि अब कम इस पर न्यूज़ कवर करना चाहिए तो ज़रूर इस पर कवर किया जाएगा। अभी वाद विवाद चल रहा है, अभी मौखिक विवाद चल रहा है, तो इस पर चीज़ें आने दीजिए आगे। एक न्यूज़ आपको लिए ये पीटी फैक्ट अभी इस पर, हालांकि जो म्यांमार में मामला हुआ था उससे रिलेटेड न्यूज़ आप लोगों को कवर किया गया है। छः महीने तक बढ़ाया आपातकाल, छः महीना और बढ़ा दिया है, तो इससे आप लोगों को पीटी में प्रश्न पूछ सकता है। तो यह अभी बहुत ज़रूरी है जुंटा के अगले साल। इससे संबंधित की नोट्स मैं आप लोग को टेलीग्राम चैनल पर सेंड कर दूँ ताकि आप लोग न्यूज़ को कवर कर लीजिएगा। की नोट्स को मैं फॉरवर्ड कर दूंगा, आप लोग टेलीग्राम से देख लीजिएगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट कॉमनवेल्थ गेम्स है। आंकड़े जितने भी आए आप लोग जरूर इसे कवर करते रहिएगा। पीटी फैक्ट के रूप में आप लोग को प्रश्न पूछ सकता है, तो इन सब चीज़ों को सुशीला ने रजत और विजय ने जीता कांस्य। तो इस प्रकार से लाल लाल बान का पक्का पदक है, तो पदक तालिका कैसे है, तो आपको पदक तालिका के रूप में आप लोग को यह लिस्ट ध्यान रखते रहना है, तो इन सब चीज़ों को कवर करना है। चलिए फिर आज हम लोग फिर कल मिलेंगे एक नए न्यूज़ के साथ। आज का न्यूज़ इतना ही है, तो उम्मीद करता हूँ सभी महत्वपूर्ण न्यूज़ को जिस रूप से कवर किया जा रहा है आप लोग अच्छे से की नोट्स बना रहे होंगे। तो आप लोग सपोर्ट बनाए रखें, अपना चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि सारे नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। और हमारा सपोर्ट बनाने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।